Hi everyone hi everyone so आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे photos in the GMB GMB के अंदर photos की जब हम बात करते हैं तो कैसे आप photos को अपडेट करेंगे? तो यहाँ पे photos का आपको सेक्शन दिख रहा है, इस photos पे आपको क्लिक करना है। दो ऑप्शन दिखा रहे हैं यहाँ पे add a cover photo add a logo इन दोनों का काम क्या होता है? यहाँ पे जो आपको आइकॉन दिख रहा है, यहाँ पे ये आपका लोगो आ जाएगा। उसके बाद जो बैकग्राउंड में जो फ़ोटो आएगी वो आपकी कवर फ़ोटो आ जाएगी। जैसे आप photos के अंदर जाएँगे, अब यहाँ पे ऐड ए कवर फ़ोटो पे क्लिक करेंगे, सिलेक्ट फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो आपकी ये फाइल मैनेजर खोल देगा। अब यहाँ से आप अपने कवर फ़ोटो को सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे हम यहाँ पे मैं अभी फ़िलहाल के लिए इस फ़ोटो को ऐड कर रहा हूँ एक डमी पर्पज़ के लिए। अब यहाँ पे इसने कवर फ़ोटो ऐड कर दी। अब यहाँ पे पेंडिंग है, यानी गूगल विस अप्रूव, गूगल इसको अप्रूव करेगा photos को, ठीक है। जैसे यहाँ पे साइज की जब हम बात करते हैं, GMB कवर फोटो का साइज कितना होना चाहिए, लोगो के कितना साइज होना चाहिए, तो हमेशा एक फैक्टर याद करना जब हम कवर फोटो की बात करेंगे, like for the cover photo, cover photo के लिए आपका सिक्सटीन बाई नाइन की रेशियो में आपका होना चाहिए। सिक्सटीन बाई नाइन रेशियो का मतलब जो अपना सिक्सटीन बाई नाइन रेशियो होता है, तो एक्सपेक्ट रेशियो सिक्सटीन बाई नाइन, तो जैसे एक हज़ार चौबीस बाई पाँच हज़ार चौहत्तर या पिचहत्तर के समथिंग होता है अपना, सात चौहत्तर होगा शायद, ठीक है, पाँच हज़ार पिचहत्तर, यानी एस्पेक्ट रेशियो जो हमें मेंटेन करना होता है कवर फोटो का, वो सिक्सटीन बाई नाइन रखना है। अब जब हम लोगों की बात करते हैं तो लोगों का साइज अपना ढाई सौ by two fifty by two fifty implement करना है। इसी हिसाब से इसको थोड़ा आप इम्प्रूव भी कर सकते हो, five one two into five one two logo का जो साइज होता है, तो इस हिसाब से आप अपनी GMB का कवर फोटो लोगो ऐड कर सकते हैं। अभी जैसे for dummy purpose we are adding a logo, जैसे अभी के लिए हम यहाँ पे लोगो ऐड कर रहे हैं, अभी अपने पास साइज इसका है नहीं प्रॉपर पाँच सौ बारह पाँच सौ बारह, तो इसको सेव कर लेंगे हम, ठीक है। तो आप दो सौ छप्पन बाई दो सौ छप्पन या पाँच सौ बारह बाई पाँच सौ बारह में आप ऐड कर सकते हैं लोगों को। Photos का मतलब इतना होता है कि आपका जो भी बिजनेस है उस बिजनेस को आप क्या-क्या सर्विस ऑफर कर रहे हैं, क्या-क्या प्रोडक्ट्स ऑफर कर रहे हैं, कोई नई डिस्काउंट आ रहे हैं, फेस्टिवल पोस्ट, ये मतलब आप अपडेट करते रहें कि हम आज नई प्रमोशनल लेके आए हैं, नई सर्विस लेके आए हैं, हमारी सर्विस ये है, हमारी सर्विस से कस्टमर को ये बेनिफिट मिला है। तो इस हिसाब से जब आप GMB को अपडेट करते रहेंगे तो Google My Business पे थे सोचेगा कि हाँ रेगुलर कस्टमर है, लाइक अपडेट कर रहा है, तो इसकी प्रोफाइल को बूस्ट किया जाए, तो उसी के हिसाब से आपकी प्रोफाइल बूस्ट होती रहेगी। तो photos का इतना ही होता है कि आप नई सर्विस या अपने प्रोडक्ट्स, अपने सर्विस के बारे में गूगल के अंदर अपडेट करते रहे। Thank you for watching this video. कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। Thank you.